कानपूर देहात पुलिस ने लोक गाई का नेहा सिंग राठोर को नोटिस जारी कर दिया है। हाले में कानपूर देहात अगनिकांड पर उन्होंने यूपी में काबा सीजन टू गाना गाया था। मूल रूप से बिहार की रहने वारी लोग गाई का निहा सिंग राठोर के घर मंगलवार देर रात पहुच कर कानपूर देहात पुलिस ने उन्हें नोटिस जारी किया है। अगरिम विदी करवाई की जाएगी। अगरिम विदी करना है। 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 साजा परोड़ी। वह नोटिस में ये कहा गया कि जवाब तीन दिन में दिया जाए। और संतोष जनर के जवाब ना होने पर उनके खिलाफ IPC और CRPC की धराओं के तहत करवाई की जा सकती है। आपको बताते हैं कि नोटिस में किस तरह के सवाल पूछे गया है। नोटिस में पूछा गया है कि क्या वीडियो में आप हैं या नहीं। या फिर Twitter account at the rate नेहा फोक सिंगर पर अपनी स्वैम की email ID से upload किया गया था या फिर नहीं। क्या नेहा सिंग राठोर चैनल और Twitter account आपके हैं या फिर नहीं। अगर हैं तो क्या आपके द्वारा इनका उप्योग किया जाता है या फिर नहीं। वीडियो में प्रयोग तो किये गए गीत के शब्द क्या आपके द्वारा लिखे गए हैं या फिर नहीं। इस गीत से उत्पन भावार्थ से समाज पर पढ़ने वाले प्रभाव से नेहा भिग्या हैं या फिर नहीं। इन सवालों के बाद नोटिस में लिखा है कि नेहा सिंग राठोर को तीन दीन में इनके जवाब देने हैं। उनके जवाब संतोष जनक नहीं पाया जाने पर उनके खिलाफ कारवाई की जाएगी। दरसल उन्होंने अपने इस गाने में हाली में कानपुर देहात में बुल्डूजर की कारवाई के बाद एक मा बेटी की जलकर हुई मौत की वज़ा से योगी सरकार पर सवाल खड़े किये हैं। जिनके बाद नेहा सिंग राठोर को पुलिस ने नोटिस जारी किया है और तीन दीन के अंदर इस नोटिस का जवाब देने को कहा है।